एक बार फिर से आप सब प्रोग्राम अधिकारियों का आज के इस विशेष ट्रेनिंग सत्र में हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। जैसा कि हम सबने पिछले वीडियोस के माध्यम से ये जाना था कि किस प्रकार से हम सी एन ए अकाउंट की मैपिंग को डीएक्टिवेट कर सकते हैं और ZBSA account की मैपिंग को किया जा सकता है। अब क्योंकि ZBSA account mapping हमारी PFMS के अंदर पूर्ण हो चुकी है और हम सबने अपने ZBSA account को मैप करने के बाद उसकी अप्रूवल के लिए हायर अथॉरिटीज़ के पास ऑनलाइन माध्यम से सबमिट बटन पे क्लिक करके, सेव बटन पे क्लिक करके उसे भेजा हुआ था। और उसके बाद आप सबने भी ये देखा होगा कि उस समय पर इसका जो स्टेटस है वो पेंडिंग फॉर अप्रूवल आ रहा था। तो हमारे लिए ये जानना बहुत ज़रूरी है और आवश्यक है कि क्या हमारे उस अकाउंट का स्टेटस जो है, ZBSA account का स्टेटस अब क्या APPROVED शो हो रहा है या नहीं हो रहा है, क्योंकि उस ZBSA account के अप्रूव होने के पश्चात ही किसी भी प्रकार की कोई भी वित्तीय निधि या फिर कोई भी ग्रांट आप तक पहुँच पाएगी। तो इसलिए हमें इस कार्य को पूर्ण कर लेना और ये सुनिश्चित कर लेना कि हमारा ZBSA account जो है उसकी मैपिंग अब जो है वो APPROVED स्टेटस में है, यह करना बहुत आवश्यक है। तो इस कार्य को कैसे किया जाएगा इस बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले PFMS की लॉगिन विंडो पर हम यूजर नेम पासवर्ड जो है वो एडमिन आईडी और पासवर्ड ही डालेंगे, यानी कि PFMS का एडमिन आईडी और PFMS का पासवर्ड। इसको टाइप करने के बाद हम लॉगिन बटन पे क्लिक करेंगे और लॉगिन बटन पर क्लिक करते ही हमारी एडमिन आईडी और पासवर्ड के माध्यम से जो PFMS की एडमिन विंडो है वो सामने ओपन हो जाएगी। और इसके पश्चात स्टेटस चेक करने के लिए, अपनी स्कीम का स्टेटस चेक करने के लिए हम जाएंगे लेफ्ट साइड में दिए गए माई स्कीम्स ऑप्शन पर और माई स्कीम्स ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद हम जाएंगे मैनेज ऑप्शन पर, जो कि पहला ऑप्शन आपको सामने दिखाई दे रहा है। इस पे क्लिक करते ही आपके सामने आपके द्वारा ओपन किए गए ZBSA account scheme का स्टेटस आपको सामने दिखाई देगा, जिसमें डिफरेंट प्रकार के कॉलम आपको दिखाई देंगे। इसमें जैसे स्कीम का नाम national service scheme 9230, bank details, आपका बैंक नेम और बैंक अकाउंट नंबर जहां पर आपने जो है अकाउंट ओपन करवाया है ZBSA का। और इसके बाद agency name in the bank, यानी कि आपका विद्यालय का नाम या प्रिंसिपल साहिबान के नाम के साथ विद्यालय का नाम, या फिर जो भी नाम आपने अपने विद्यालय की तरफ से वहां पर अंकित करवा रखा है अकाउंट फॉर्म भरते समय। और उसके बाद जो स्टेटस है ये जो कॉलम स्टेटस का आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पर APPROVED जैसे ये लिखा हुआ है, ऐसा APPROVED आपका स्टेटस आपको दिखाई देना चाहिए। और उसके बाद क्योंकि ये स्टेटस APPROVED है, इसका मतलब है कि अकाउंट नंबर एंड अदर जो फॉर्मेलिटीज़ हैं वो सब सही होंगी, इसलिए आपका जो ये ZBSA mapping का जो पूरा का पूरा सिनेरियो था ये इसको अप्रूव किया गया है। तो कुल मिला के कहने का मतलब है कि आपका ये जो स्टेटस है ये APPROVED आना चाहिए और इसके साथ ही बैंक स्टेटस और ब्रांच स्टेटस ये दोनों टिक ऑटोमेटिकली लगे होंगे, तभी ये स्टेटस APPROVED आएगा। हायर अथॉरिटीज तब इसको अप्रूव करेंगे जब आपका बैंक की तरफ से क्लियरेंस होता है और ब्रांच की तरफ से भी क्लियरेंस होता है। और receiving funds from directorate of higher education NSS and account types C Z B A यानी कि ZBSA के लिए एक्रोनिम अलग से यूज़ किया जाता है। कंपोनेंट मैपिंग आपने कर रखी है तो यस आएगा यहाँ पे। तो इस प्रकार से आपका ये जो मेन कार्य है वो है ZBSA account के स्टेटस को APPROVED वे में देख पाना। और अगर आपका स्टेटस यहाँ पर APPROVED नहीं आता है या रिजेक्टेड आता है या फिर कुछ और आता है, it means अभी तक आपका ZBSA account जो है वो APPROVED नहीं है, उसमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई दिक्कत ज़रूर है। तो ऐसी स्थिति में आपने जो है अपने उच्च अधिकारियों को ज़रूर इस बारे में, इस प्रॉब्लम के बारे में अवगत करवाना है ताकि समय रहते इस प्रॉब्लम का समाधान जो है किया जा सके और आपके स्टेटस को APPROVED बनाया जा सके। धन्यवाद।